नमस्ते, नीताइन किचिन में आपका स्वागत हैं आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेबल मंचूरें विद ग्रेवी यहां ना केवल वेजिटेबल नूडल्स बलकी नान, तंदूरी रोटी और पराठी के साथ भी खाया जा सकता है तो आईए देखें इसे बनाने के लिए हमें किनची सो की जलूरत है एक कप बारी कटी हुई फूल गोभी, एक कप बारी कटी हुई गाजर, एक कप बारी कटी हुई पत्ता गोभी, एक बारी कटा हुआ प्यास, आधा कप बारी कटी हुई फ्रेंच बीस, 4 टेबल स्पून बारी कटे हुई हरी प्यास की पीछे की पत्तियां जिसे स्प्रिंग अनियन भी कहा जाता है 1 टेबल स्पून अद्रक और लहसून का पेस्ट इसे हमने यहाँ पर कूट लिया है 3 टेबल स्पून कॉन्फलोर 3 टेबल स्पून मैदा वन टेबल स्पून चॉप करे हुए लहसू, टू टेबल स्पून टेल, वन टी स्पून विनेगर, दो बारी कटी हुई हरी मिल्ची, नमक स्वाधर मसा, तल्ले के लिए टेल, टू टेबल स्पून सोया सॉस, वन टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस, और टू टेबल स्पून र मैदे में 1 टेबल श्कून कार्फ लॉर्ड डालेगे 2 टेबल स्कून हम जब इसकी ग्रेवी तयार करेंगे उसके लिए हमने रखा लेंगे अब हम इसमें आधि पत्ता गो भी और आधी ग्रेवी के लिए बचा लेंगे आधी गाज़, आधी फूल गोवी और आधी बीन्स, हमने यहां पर अद्रखुल हैस्म का पेस्ट तेयार करा था, वो भी हम इसमें ढ़नेए, हमने यहां पर 2 हरी मिर्ची लिठी ह हम आधी हरी मिर्ची इसमें ढालेंगे और आती ग्रेवी के लिए बचाएंगे, नमक स्वाधनु साथ, रेड चिली सॉस एक टेबल स्पूल, ग्रीन चिली सॉस भी टेब स्पून आलेंगे, और इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसका डो बना लेंगे, इसमें हमें पाले डालनी की जरूरत नहीं है, इसी से हम दो तयार कर लेंगे, हमने इसमें इतनी सारी सबजियो का यूज किया है, वैसे तो सबजिया खाने में आती नहीं है, इसी वज़़े से बच्चे भी इसे आरंग से खाएंगे और सबजिया भी चली जाएगी, वैसे देखा जाता है कि जादतर लोग इसे केवल पतागों भ किया है, इससे सबके फ्लेवर्स हमें बहुत अच्छे मिलेंगे और यहां खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगी, अब हमने यहां डो तयार कर लिया है, अगर आपको डो लगाते समय मैदी की जरुद महसुस होती है तो इसमें आप थोड़ा सा मैदा और एड़ कर सकते अब हमारा डो बन गया है, जब तक हम ओल गरम करते हैं और गैस ओन कर लीते हैं, अब हम इसकी आप जिस चाह साइस में चाहें उस साइस में ऐसे बाल्स बना लेंगे और फिर मंचुरियन फ्राइब कर लेंगे तेल गरम हो गया है अब हम इसमें मंचुरिन बॉल जम ने बनाएटी हो मिसमें डालेंगे फ्राई लेगे अब हमारे यह मंचुरिन फ्राई हो गया है प्लेट पर टीशू पेपर लगाएंगे और उसपर इसे निकाल लेगे अब हमारे मंचुरिन फ्राई हो गया है अब हम इसके लिए ग्रेपी तयार करेंगे पैन लेंगे और गैस आउन करके और उसमें ऑईल लानेगे हमारा ओल गरम हो गया है अब हम इसमें जो लहसूर हमने चौप किये थे वो लहसूर और हरी मिर्चे डालेंगे इसे हम बहुत लाइट सा ब्राउन करेंगे बहुत जाज़े ब्राउन नहीं गरेंगे देखें यहां हो गए है अब हम इसमें प्यास जा रेंगे और सारी सब्जियां जो हमने स्टैंप पे बचाईती जैसे कि गोगी पत्ता गोगी गाजर और फ्रेंच पिन दालेंगे अब हम इसमें सवादल सा नमक बाळेंगो नमक हम लगी यहांद से रालेंगे क्योंकि सवयास मुई पहले से नमक होता हम जाज़ा ही पकाएंगे हम इसे हल्का सरी पकाएंगे क्योंकि हम सब्जिया थोड़ी सी कच्छी रहती है और मुनी आती है तो खाने में बहुत अच्छी लगती है जब तक सब्जिया हो रही है तब तक हम कॉन फ्लोर में पाने डालके गोल लेंगे इससे हमारा मंचुरियन की ग्रेवी थोड़ी तिक हो जाएगे दिखिए हमारी सब्जिया ही थोड़ी सी क्रंची हो गई है अब हम इसमें 1 टेपल स्पूम तोया सॉस जा रा लेँगे 1 टेपल स्पूम फिली सॉस जाले लेजे कॉन फ्रोर डालेंगे और वनेगर डालेंगे और इसे एक बाइ चला लेगे इतनी कॉन फ्रोर डालेंगे इतना फिक हो गया है अब हम इसमें देड़ कफ पाने डाल देगे अब इसमें कुबाली आ गई है कुबाली आने के बाद हम इसमें जो मंचुरी हमने फ्राइ गिये थे वो मंचुरी डाल देगे अगर आपको ग्रेवी थोड़ी थीक लगती है तो आप इसमें थोड़ा से पानी और डाल सकते हैं वैसे यहाँ पानी प्रोपर ले कुछ सेकंड्स के लिए हम इसे कवर कर देंगे इससे जो इसके सौसजेस है और इसकी जो ग्रेवी है वो मंचुरी डाल के अंदर आ जाएगी और थोड़े से मंचुरीन बहुत सौफ्ट हो जाएगी अब हमारे यहाँ गर्मा गरन और स्वादिश वैज मंचुरीन ग्रेवी तयार है अब आप इसे बनाएगे और अपने अलुभव मेरे साथ शेयर कीजिए मेरे लेटिस वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब टैड पर क्लिक करें थेंक यू